देखो आप municipal tax, अभी तक लास्ट क्लास में हमने क्या कर लिया है, हाउस प्रॉपर्टी के अंदर सबसे पहले हमने सेक्शन 22 करा है। सेक्शन 22 में बताया गया था कि हाउस प्रॉपर्टी निकाला किस पे जाएगा और इसको देगा कौन, यानी चार्जेबिलिटी। इसके अंदर हमें याद रखना था कि हाउस प्रॉपर्टी निकाला जाएगा by way of annual value, जो कि सेक्शन 23 पहले आप पढ़ोगे तब आप हाउस प्रॉपर्टी निकाल पाओगे। इसके बाद बताया गया था हाउस प्रॉपर्टी पेड करेगा कौन, पेड करेगा ऑनर पेड करेगा, और ऑनर पेड करेगा जो उसका या एक्चुअल ऑनर हो या डीम्ड ऑनर हो। और डीम्ड ऑनर के बारे में हमने किस सेक्शन में पढ़ लिया था, 27 में। उसके अंदर different different situation, different different cases देखा था। इसके बाद हमने देखा था हाउस प्रॉपर्टी 23 के अंदर किस तरीके से कैलकुलेशन है। तो मैंने इसके अंदर बताया था सबसे पहले म्युनिसिपल वैल्यू देखोगे आप, और इसको शॉर्ट फॉर्म में मैंने एमवी बताया था। म्युनिसिपल वैल्यू और फेयर रेंट, इन दोनों का कंपैरिजन होगा। म्युनिसिपल वैल्यू और फेयर रेंट, इन दोनों में से जो हायर आएगा। अब म्युनिसिपल वैल्यू क्या होता है, जो म्युनिसिपल डिपार्टमेंट चार्ज करता है। फेयर रेंट क्या होता है, जो आस पड़ोस के हिसाब से चार्ज किया जाता है। इन दोनों में से जो हायर होगा उसको मैं नाम दे देता हूं फेयर रेंट नंबर 1। फिर इस फेयर रेंट नंबर 1 को मैं कंपैरिजन करूंगा स्टैंडर्ड रेंट से। फेयर रेंट नंबर 1 जो इन दोनों में से हायर होगा वो होगा। अब इन दोनों में से कंपैरिजन करके हम लिखेंगे लोअर। जो इन दोनों में से लोअर आएगा उसको मैं नाम दे दूंगा एक्सपेक्टेड रेंट। Expected rent. अब एक्सपेक्टेड रेंट और किसमें कंपैरिजन करूंगा मैं, actual rent receive and receivable. इन दोनों में से क्या देखेंगे हम, हायर। ये अभी मैं हायर बता रहा हूं आपको, बाकी इसमें जब मैं रूल नंबर 4 करवाऊंगा आपका वैकेंसी का केस होगा, तब फिर उसमें कई बार हायर होगा कई बार लोअर। अभी जितना जैसे जैसे कॉन्सेप्ट चलेगा वैसे मैं बता रहा हूं अभी फिलहाल। तो इन दोनों में से कौन सा देखा जाएगा, हायर। जो हायर अमाउंट होगा वो क्या बन जाएगा हमारा, जीएवी। और इस जीएवी में से जो माइनस करने के लिए अलाउड है उसे बोलते हैं municipal tax, और उसमें से माइनस कर देंगे तो फिर आएगा मेरा सेक्शन 23, जिसको बोलते हैं नेट Annual value. और हमें इस नेट एनुअल वैल्यू के बाद भी दो चीजें माइनस करना अलाउड है, एक खर्चे, और उस खर्चे को दिया गया किस सेक्शन में, और एक स्टैंडर्ड दिया गया है, किस सेक्शन में दिया गया है? सेक्शन 24A में, और कितने परसेंट दिया गया है। उसके बाद अगर आपने लोन वगैरह लेके घर खरीदा है तो उस लोन का भी डिडक्शन की बात है, वो कौन से सेक्शन में? 24B के अंदर। और इंटरेस्ट कितना है नहीं है वो तो अलग बात की बात है, जब हम करेंगे 24B तब बात करेंगे। और ये जो हमारा लास्ट में इनकम फाइनली निकल के आता था, ये आता था टैक्सेबल हाउस प्रॉपर्टी इनकम, जिसके ऊपर हमें टैक्स देना पड़ेगा। लास्ट क्लास में हमने यहां तक पूरा कवर कर लिया है। अब आज का जो मेन टॉपिक है वो टॉपिक ये है कि जो मैंने यहां से माइनस किया है, क्या माइनस किया है मैंने जीएवी में से? municipal tax. ये हर बार माइनस कर देंगे या फिर कुछ कंडीशन देखना पड़ेगा माइनस करने से? मकान मालिक भी पेड कर सकता है ये, और कई बार किराएदार भी पेड कर सकता है। जैसे कि कई बार आपने देखा होगा मकान मालिक बोल देता है कि भाई मुझे रेंट चाहिए, बाकी बिजली बिल, पानी बिल और जो भी चीजें होगा वो सब आप, व्हाइट वॉश, मेंटेनेंस सब आपको ही करवाना पड़ेगा, और हाउस टैक्स भी, यानी आपको municipal tax भी आपको ही पेड करना पड़ेगा। तो उस सिचुएशन में कौन पेड कर रहा है? किराएदार। तब भी क्या डिडक्शन मिलेगा? अगर मालिक पेड करता है तब क्या डिडक्शन मिलेगा? वही आज हम सीखने वाले हैं। और उस कॉन्सेप्ट का नाम क्या है हमारा आज का? municipal tax, जिसको मैं शॉर्ट फॉर्म में ज्यादातर मैं एमटी भी बोल देता हूं। तो इसके आगे अभी इसकी बात और इसकी बात नहीं करूंगा, अभी हम सीखेंगे सिर्फ आज का टॉपिक ये है, पहले इसको देखते हैं फिर आगे कॉन्सेप्ट पे चलेंगे। यहां तक हर बच्चे को क्लियर होना चाहिए, नहीं अगर क्लियर है भी तो जो मैंने अभी एग्जाम्पल लिखवाया है या फिर जो मैं एग्जाम्पल करूंगा अभी उससे क्लियर हो जाएगा वो। <coughs> देखो मान लो ये एक हाउस है, इसका ऑनर मिस्टर एक्स, और इसने ये घर रेंट पे दे दिया। रेंट पे देने के लिए वर्ड यूज होता है क्या? Let out. Let out का मतलब होता है रेंट पे। इसने रेंट पे दे दिया मिस्टर वाई को।
अब इस घर के आसपास स्ट्रीट लाइट, इस घर के आसपास पार्क वगैरह, इस घर के आसपास काफी सारे फैसिलिटी प्रोवाइडेड किए गए होंगे गवर्नमेंट के थ्रू। अब जो भी फैसिलिटी प्रोवाइडेड किया गया है उस स्टेट गवर्नमेंट के थ्रू, अगर दिल्ली है तो दिल्ली में प्रोवाइडेड है, तो गवर्नमेंट क्या करेगा आपसे ये सारा जो फैसिलिटी है, मान लो गटर का फैसिलिटी है, ये नाले का फैसिलिटी है, ये सारा जो फैसिलिटी दिया गया है, इस फैसिलिटी के बदले आपसे चार्ज करेगा। और इस फैसिलिटी के बदले चार्ज आप सबसे भी करता है। कई बार कुछ स्टूडेंट, कई बार आप भी देखोगे आपसे कब चार्ज होता है ये, कई एरिया में तो क्लियर बता दिया जाता है कि आपको इतना हाउस टैक्स देना है, municipal tax इतना देना पड़ेगा। और कई एरिया में पानी के बिल के अंदर ऐड करके भेज देते हैं वो, जहां पे लगता है कि यहाँ के लोग दे नहीं पा रहे तो ऐसे कुछ बिल में ऐड करके भेज देंगे जहां पे उनको पता नहीं चलता कि बिल है। तो आप जिस टाइम पे देखना, अगर स्ट्रीट वगैरह का गटर वगैरह साफ अगर क्लीन कर रहे हैं वो आके, तो उस सिचुएशन के अंदर आप देखोगे कि उस महीने के पानी के बिल को देखना, एक्स्ट्रा चार्जेस करके लिखा होगा 1500 2000 जो भी है, उस टाइम पे बिल ज्यादा आता है हर बार, और नॉर्मल पानी के बिल को उठा के देखना कम रहेगा वो। तो ये गवर्नमेंट आपसे चार्ज करेगा। अब डिपेंड करता है <clears throat> पानी का बिल पे अगर चार्ज होके आ रहा है तो पानी का बिल अगर किराएदार दे रहा है वही पेमेंट करता है जाके, तो municipal tax पेड किसने किया? किराएदार ने। अगर पानी का बिल ये पेड कर रहा है, अगर मालिक बोलता है कि मैं पानी का बिल दूंगा तो municipal tax पेड किसने किया? ठीक है, यानी municipal tax पॉसिबल है कि एक्स भी पेड कर सकता है एंड वाई भी पेड कर सकता है। सबसे पहले मुझे ये बताओ, ये किराएदार है तो हाउस प्रॉपर्टी इनकम सेक्शन 22 में क्या कहता है? House property income will be charge, किसके ऊपर चार्ज होगा? ऑनर के ऊपर। अब बताओ हाउस प्रॉपर्टी पे टैक्स देंगे, इनकम टैक्स की बात कर रहा हूं मैं, दो टैक्सेस है, house property tax, income from house property tax अलग है और एक हाउस टैक्स अलग होता है। हाउस टैक्स वो municipal tax को बोलते हैं और इनकम टैक्स जो किराया आता है उसके ऊपर, और हाउस टैक्स जो होता है वो जो आपको एरिया में जो फैसिलिटी प्रोवाइड किया जा रहा है उस पे है। तो ये municipal tax तो है, हाउस टैक्स ये तो देना ही देना पड़ेगा आपको। लेकिन हम सीखने जा रहे हैं इनकम टैक्स। इनकम टैक्स के अंदर क्या है? Income from house property. अब income from house property में मुझे ये बताओ कि यहां पे ऑनर कौन है? एक्स। तो जो कंप्यूटेशन है, जो कैलकुलेशन करेगा इनकम टैक्स देने का वो एक्स करेगा या फिर वाई करेगा? एक्स करेगा। तो एक्स जब कैलकुलेशन करेगा MV, FR, FR1 और ये सारा जब कैलकुलेशन करेगा तो डिडक्शन यानी माइनस करेगा तो उसका इनकम क्या होगा, कम या ज्यादा? कम। मान लो GAV 1 lakh रुपए आ गया, अगर municipal tax नहीं है, अगर municipal tax नहीं है तो यहां से कुछ माइनस कर सकता है? ये नहीं कर सकता। अगर municipal tax 10,000 रुपए है तो इसको इनकम टैक्स कितने पे देना पड़ेगा? 90,000 पे। टैक्स कितने पे देना पड़ेगा? 90। यानी साफ साफ पता चल रहा है कि जब municipal tax माइनस करेंगे तो टैक्स कम हो जाएगा। अब ये municipal tax ऑनर पता है क्यों माइनस करता है? बोलता है सर मैंने पेमेंट किया ये, तो मैं माइनस करूंगा तभी होगा। गवर्नमेंट ने बोला हाँ, अगर आप पेमेंट करते हो municipal tax तो माइनस कर दो, क्योंकि आपने खर्च कर दिए हैं। सरकार को इनकम टैक्स के फॉर्म में नहीं, किसी और टैक्स के फॉर्म में आपने जमा तो कर दिया है पैसा। लेकिन अगर टेनेंट पेड कर रहा है तो ये कैलकुलेशन तो टेनेंट नहीं करेगा ना, तो पैसा पेमेंट टेनेंट कर रहा है, खर्चा आपके जेब से तो नहीं है। जब आपके जेब से खर्चा भी नहीं है तो आप माइनस भी करोगे या नहीं करोगे? नहीं कर सकते आप। तो सबसे पहले municipal tax में कॉन्सेप्ट क्या आया? municipal tax जो है अगर पेमेंट ऑनर करता है तभी माइनस करने दिया जाएगा, अदरवाइज माइनस करना अलाउड नहीं होगा अगर कोई भी पेड करता है और अदर। इसके बाद बोला गया municipal tax का आप टैक्स कैलकुलेशन करोगे हर बार कब से कब तक का, 1/4 से लेके 31/3। सपोज 1/4/2018 से लेके 31/3/2019 तक। गवर्नमेंट ने रूल ये बनाया municipal tax में, आप इन ड्यूरेशन में आपका municipal tax कहीं भी ड्यू हो सकता है। ड्यू का मतलब गवर्नमेंट कभी भी आपसे बोल सकता है आप municipal tax दो, लेकिन आपका ड्यू का मतलब ये नहीं होता कि आपने पेमेंट कर दिया। मैंने बोला municipal tax दो तो कुछ ने दिए होंगे कुछ ने नहीं दिए होंगे। अगर आप पेमेंट यहां तक कर देते हो लास्ट 31 मार्च इसी साल का, अगर आप यहां तक पेमेंट कर दोगे तब माइनस करना अलाउड है।
अगर आप बोलते हो कि मैं अगले साल दे दूंगा ये municipal tax, यानी आपने गवर्नमेंट से कहा कि मैं 1/4/2019 से 31/3/2020 वाले सेशन में मैं यहां पे 5,000 रुपए municipal tax था, आपने किसी रीजन के वजह से इस साल के किसी डेट पे नहीं पेड कर पाए, गवर्नमेंट के बोलते हो कि नेक्स्ट ईयर मैं पेमेंट कर दूंगा, गवर्नमेंट कहेगा फिर इस साल माइनस मत करो यहां से, आप नेक्स्ट ईयर पेड करोगे ना तो नेक्स्ट ईयर भी आप income from house property तो निकालोगे, तो नेक्स्ट ईयर माइनस कर लेना। अब नेक्स्ट ईयर की बात करें तो नेक्स्ट ईयर का भी तो होगा कुछ ना कुछ municipal tax, यानी 5,000 पुराने, मान लो 6,000 इस साल का बना है। अब इस साल ये मकान मालिक क्या करता है, इस साल का भी पेमेंट करता है और पिछले साल का भी पेमेंट करता है। गवर्नमेंट ने कहा कि आप जितना टैक्स पेड करोगे सारा माइनस करना अलाउड है। यानी अगर 2019 और 20 की मैं बात करूं तो अगर इसने 31 मार्च से पहले कभी भी या 31 मार्च वाले दिन तक पेमेंट कर दिया है 11,000 रुपए, तो इसको डिडक्शन कितना मिल जाएगा माइनस करने को, पूरे 11,000, 5,000 पिछले भी और 6,000 ये भी। मान लो ये जो है मिस्टर एक्स ये बोलता है कि यार हर बार देना पड़ता है, ये अगले साल का नेक्स्ट ईयर 20 और 21 का भी पेमेंट 5,000 रुपए यहीं कर रहा है, यानी पिछले साल का भी पेमेंट मैं कर देता हूं, अगले साल का भी मैं पेमेंट कर देता हूं और इस साल का भी पेमेंट कर देता हूं। टोटल पेमेंट कितना हो गया, 11 और 5 16। अब बताओ municipal tax कितना माइनस करें। municipal tax लॉ में लिखा है जितना पेड करोगे उतना माइनस कर दोगे, यानी पूरे के पूरे 16,000 रुपए, पूरे 16,000 रुपए ये पेड बेसिस पे होता है। अब नेक्स्ट ईयर आपने 16,000 रुपए माइनस कौन से साल में कर लिया, 19 और 20 वाले सेशन के अंदर। अब 20 और 21 भी आएगा, वहां पे भी income from house property बनाओगे आप, क्या वहां पे 6,000 माइनस कर पाओगे आप? नहीं कर पाओगे, क्योंकि उसका बेनिफिट तो आप पहले ही ले चुके हो। तो इसमें सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि municipal tax paid basis पे मिलेगा आपको, एक तो पेमेंट करोगे तो मिलेगा, ड्यू हो जाता है उससे कोई लेना देना नहीं। दूसरा पॉइंट, अगर मकान मालिक पेड करता है तभी माइनस कर सकते हो, अदरवाइज आप माइनस नहीं कर सकते। तो एक एग्जाम्पल मैंने कितने केसेस लिखवाए मैंने? 5। तो देखो हम एक बार 5 केसेस जो लिखवा रखा है मैंने उसका सॉल्यूशन देखते हैं। Case number 1, case number 2, case number 3, case number 4 और now final 5। चलो एक एग्जांपल लेते हैं। Municipal value MV, municipal value क्या है हमारा? 1 लाख रुपए। म्युनिसिपल वैल्यू है मेरे पास 1 लाख रुपए। मैंने आपको यही लिखवाया शायद। म्युनिसिपल वैल्यू कितना है? 1 लाख। पहले केस में भी 1 लाख मानूंगा, दूसरे केस में भी 1 लाख, तीसरे केस में भी, और फोर्थ और फिफ्थ में भी। इसके बाद इसको हम कंपैरिजन करते हैं किससे? फेयर रेंट से। और फेयर रेंट है 1,40,000, 1,40,000। अब हमें यहां से इन दोनों में से क्या डिटरमाइन करना है? हायर, जिसको मैं क्या नाम दे दूंगा? Fair rent number 1। Fair rent number 1 नाम दे दिया, दोनों में से हायर 1,40,000। अब इसके बाद क्या लिखेंगे? स्टैंडर्ड रेंट, जिसको मैंने क्या बोला था? SR। Standard rent कितना दे रखा है? 1,10,000। इसका कंपैरिजन करेंगे या नहीं करेंगे? करेंगे कंपैरिजन। और कंपैरिजन करने पे लोअर देखेंगे या हायर देखेंगे? लोअर चेक करेंगे। As per rent controlling act के अकॉर्डिंग जो डिसीजन आएगा लोअर, और उस लोअर को क्या नाम मैं दे दूंगा?
इन दोनों में से मैंने क्या चेक किया, हायर, और इन दोनों में से मुझे चेक करना है लोअर, और जो लोअर वैल्यू निकल के आएगा उसको नाम दे दूंगा एक्सपेक्टेड रेंट। गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग भाई इतना किराया तो आपका होना ही होना चाहिए, जो कि आ गया मेरा 1,10,000। अब इसके बाद कंपैरिजन करो इसको, actual rent receive and receivable. मैंने बोला था एक्चुअल रेंट रिसीव या तो रिसीव हो चुका है या लेना बाकी है। गवर्नमेंट अगर लेना भी बाकी है, गवर्नमेंट बोलेगा कोई बात नहीं आपको मिल जाएगा, हमें टैक्स दे दो, नहीं मिलेगा तब देखेंगे क्या करना है, पहले मुझे इस साल का टैक्स दे दो। अब रेंट कितने पे किराए पे है, रेंट मान लेते हैं कि किराए पे दे रखा है 10,000, तो 10,000 मल्टीप्लाई बाय 12 महीने के लिए होगा, per month 10,000 per month, 10,000 into में 12, तो ये कितना आ गया। अब इन दोनों में कंपैरिजन करके हम क्या फाइंड कर सकते हैं, बोलो। इन दोनों में कंपैरिजन करके, इन दोनों में से कंपैरिजन हायर, अभी फिलहाल के लिए हायर, कभी कभी लोअर भी ले लेते हैं, वो मैं कॉन्सेप्ट बताऊंगा कब लोअर लेना है। तो इन दोनों में कंपैरिजन करके क्या होगा, हायर वैल्यू, हायर वैल्यू मेरे पास आएगा, उसका नाम क्या डिटरमाइन करूंगा, जीएवी यानी ग्रॉस एनुअल वैल्यू, जो कि इन दोनों में से हायर है हमारा 1 लाख। अभी तक municipal taxes का मैंने कोई काम नहीं किया, अब इसमें से हमें माइनस करना है municipal tax. Case number 1 MT minus करना है। केस नंबर 1 में मान लेते हैं कि municipal tax कितना है हमारा, 10,000। 10,000 municipal tax है। पेमेंट कब है इसका, 1 अप्रैल 2019। अब मैं ये बता दूं, जो मैं ये कैलकुलेशन कर रहा हूं वो कर रहा हूं 18 और 19 के लिए। आपको डेट पता चल गया, यानी मेरा जो दायरा है वो है 1 अप्रैल 2018 से लेके 31 मार्च 2019 तक। लेकिन मैंने फर्स्ट एग्जांपल में मान लो मैंने बताया कि जो मैं पेमेंट कर रहा हूं 1 अप्रैल को पेमेंट कर रहा हूं, और वो भी 2000, क्या इसी साल पेमेंट हो रहा है? तो क्या मैं माइनस कर पाऊंगा? तो कब माइनस करूंगा उसको? नेक्स्ट ईयर। लेकिन कैलकुलेशन तो इस साल की कर रहे हैं, तो इस पे माइनस नहीं कर सकते। ठीक है, नेक्स्ट ईयर जब गवर्नमेंट बोलेगा कि आपको house property tax निकालो, नेक्स्ट ईयर माइनस कर देंगे, क्योंकि नेक्स्ट ईयर के उसमें चला गया ये। उसके बाद कितना पेमेंट करता है वो, 15,000 रुपए। उसके बाद के एग्जाम्पल में मैंने बताया 15, और कब पेमेंट है? 25 मार्च 31 मार्च 2019 में। पेमेंट किसने किया? तो टोटल था 15,000। 15,000 में से उसने, चलो मानता हूं कि उसने 31 मार्च 2019 को पेमेंट कर दिया, लेकिन ये भी चेक करो कि पेमेंट मकान मालिक कर रहा है या किराएदार कर रहा है। तो आधा तो मकान मालिक कर रहा है इसमें और आधा, तो ऐसे सिचुएशन में अगर हाफ 15,000 में से ऑनर और टेनेंट करता है तो मैं यहां से माइनस कितना करूं? हाफ। कौन से वाला? जो ऑनर पेड कर रहा है, जो ऑनर पेड कर रहा है। चलो माइनस करके बाद में लिख लेंगे। अब बाकी के हाफ का क्या अगले साल मिल जाएगा डिडक्शन? अगले साल डिडक्ट कर पाऊंगा मैं? नहीं कर सकता, उसे भूल जाओ, क्योंकि आपका खर्चा ही नहीं है तो क्यों माइनस करोगे आप, खर्चा तो टेनेंट का है। अगली बात करते हैं, थर्ड केस के अंदर 5,000 रुपए ड्यू है, 31 मार्च तक 5,000 रुपए ड्यू हो चुका है, क्या पेमेंट कर दिया? नहीं किया। गवर्नमेंट क्या कहता है, पेमेंट करोगे तब माइनस कर सकते हो, अदरवाइज माइनस, तो बस माइनस नहीं करना। नेक्स्ट फोर्थ केस में क्या बोला है मैंने,
Municipal tax 6,000 for last year, 2,000 for current year and 5,000 for next year. Paid by Mr. X on 31st January 2019.
अब देखो 31 जनवरी 2019, क्या इसी साल में आ रहा है जिस साल का मैं कैलकुलेशन कर रहा हूं? कुछ टैक्स 5,000 पिछले साल का है, 5,000 कब का है, और कुछ टैक्स करंट ईयर का है, जो अमाउंट क्या है हमारा 2,000 रुपए कब का है, करंट ईयर का, और कुछ टैक्स नेक्स्ट ईयर का भी है, कितने अमाउंट का? तो 5,000 पिछले साल का, 2,000, 6,000 पिछले साल का, 2,000 इस साल का और 5,000 नेक्स्ट ईयर का, सारा का सारा मैंने पेमेंट कर दिया। और वो भी पेमेंट कब कर दिया मैंने? इसी साल कर दिया। और इस साल कब तक मैंने करा है? 31 जैन को। तो क्या माइनस कर सकता हूं? 13,000 रुपए माइनस करना अलाउड है। क्या इसमें माइनस अलाउड करने में कोई लिमिट है क्या? कोई लिमिट नहीं है, आप जितना मर्जी आपने पेड कर दो उतना आप माइनस कर सकते हो, जितना भी पेड कर दो आप उतना माइनस कर सकते हो। मेरा एक छोटा सा डाउट है, क्लियर करना, क्या municipal tax पॉसिबल है कि मैं 1,30,000 रुपए पेड कर दूं? मेरी इच्छा है मैं आने वाले 20 साल का पेमेंट कर रहा हूं, क्या कर सकता हूं? तो 1,30,000 माइनस करूंगा या फिर 1,20,000 माइनस करूंगा?
क्वेश्चन मैंने क्या पुट किया समझ में आया? मेरी मर्जी है कि मैं कितना मर्जी municipal tax पेड करूं। मैं चाहता हूं कि भाई मैं 1,30,000 पेमेंट कर रहा हूं, गवर्नमेंट ने कहा पेड करोगे माइनस करना अलाउड है, तो 1,30,000 पेड कर रहा हूं मैं। तो 1,30,000 रुपए जब मैं पेड कर रहा हूं तो यहां पे तो इनकम तो 1,20 ही है, तो अब 1,20 माइनस करें या 1,30 माइनस करें, यहां पे हम अभी फिलहाल माइनस करेंगे 1,30 और इनकम दिखा देंगे हम नेगेटिव में कि हमारे पास इस बार खर्चा ज्यादा हो गया और इनकम कम। और नेक्स्ट ईयर जब मेरा इनकम आएगा, नेक्स्ट ईयर हम पढ़ेंगे एक chapter set off and carry forward 71 72 section में है। जो नेक्स्ट ईयर इनकम आएगा तो इनकम नेक्स्ट ईयर मान लो आता है 20,000, तो जो 10,000 माइनस में है ना वो 10,000 माइनस करके फिर आगे ले जाएंगे। यानी यहां पे जितना पेड करोगे सारा का सारा माइनस करो, चाहे वो नेगेटिव में आ जाए कोई फर्क उसका नहीं पड़ेगा। फिफ्थ केस में मैंने क्या लिखवाया,
Municipal tax 5,000 paid by owner 2,000 on 30th March 2018. Balance amount paid by tenant Mr. Y on 25 August 2008.
कहता है municipal tax जो है वो कितना टोटल अमाउंट का है 5,000, जिसमें से 2,000 पेड हो गया और बैलेंस टेनेंट पेड कर रहे हैं। और किस तारीख पे पेड हुआ ये चेक करो,
जो
25 अगस्त यानी 25 अगस्त 2018। क्या यही साल है?
हाँ।
आपने एक मिनट, ये वाला जो था कौन सा साल है?
ये तो 2019 वाला था जो
ये 2019 वाला था। एक एग्जांपल आपने कोई मिस किया है, मैंने एक जगह पे लिखवाया 31 मार्च 2018,
ये यही वाला यही है।
यही
यही वाला है लास्ट केस 2018।
इसी में फिफ्थ केस ही है ना। हाँ, तो इसमें कहता है कि देखो मैंने क्वेश्चन को कंफ्यूज करने के लिए थोड़ा सा इसके अंदर एक पॉइंट डाला कि टोटल 5,000 का टैक्स था, 2,000 पेमेंट कर रहा है, कोई बात नहीं, और बाकी के पेमेंट कौन कर रहा है? टेनेंट कर रहा है। कब कर रहा है बाकी का पेमेंट टेनेंट? 25 अगस्त 2018। लेकिन ऑनर कब पेड कर रहा है? 31 मार्च 2018। यानी मैंने बताया कि
30 मार्च।
5,000 रुपए का दो पार्टीशन में हो गया, एक तो पेमेंट जा रहा है 30/3 और एक पेमेंट जा रहा है 25,
25 मार्च 2018।
और ये पेमेंट कर रहा है आपका कौन? वाई टेनेंट, और ये कौन पेमेंट कर रहा है? एक्स।
हमें टैक्स कैलकुलेशन कब के लिए करना है? 18 और किराएदार पेमेंट करता है तो इसको तो डिडक्शन हटा ही दो, इसको तो मिलेगा ही नहीं, माइनस हम डिडक्ट तो कर ही नहीं सकते। लेकिन जो मालिक पेड कर रहा है इसका तो मिलेगा। क्या इस साल पेड कर रहा है? पिछले साल पेड कर रहा है ना, पिछले साल इसने ले लिया होगा डिडक्शन, माइनस कर लिया होगा, तो क्या माइनस करेंगे? नहीं माइनस करेंगे। और ये हमारा आ जाएगा NAV, और ये आ गया 1,20,000। 1,20,000 में से माइनस कर देंगे तो 1,12,500, 1,20,000,
1 1 आएगा।
इसमें से माइनस कर देंगे 1,07,000 और 1,20,000। मेरे हिसाब से municipal tax का पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट खत्म हो गया। एक बार इसका सॉल्यूशन नोट करो, फिर इसके बाद नेक्स्ट कॉन्सेप्ट देखते हैं।